इश्क दरिया को प्यास करे इश्क शियों को भी उदास करे इश्क सुरज का नूर कम कर दे इश्क मंदिर को भी हरम कर दे आप सोच रहे होंगे कि मैंने आपको यह वीडियो क्यों दिखाया ये भी यूट्यूब पर मौजूद हजारों वीडियो की तरह ही है जिसमें हीरो और हीरोईन गार्डन में बैठे गीत गाते नजर आ रहे हैं लेकिन अब कहानी में थोड़ा ट्विश्ट है अगर आपसे मै ये कहूं कि परदे पर नजर आ रही ये खुबसूरत अदाकारा कोई हीरोईन ये मौडल नहीं है बलकि मध्यप्रदेश पुलिस की एक धाकर और दबंग IPS अफसर है जिसे देखकर खुखार अपराधी भी खौफ खाते हैं तो शायद आपको हैरांगी होगी जी हां मैं परदेश की IPS अधिकारी सिमाला प्रसाद की गिंती खुबसूरत और दबंग महिला अफसरों में होती है उनका नाम सुनते ही अपराधी खौफ खाते हैं वह IPS अधिकारी और सांसत भगीरत प्रसाद वस आहित्यकार मेगुरिसा परवेश की बेटी हैं सिमाला के IPS की राह सिमाल की सेल्फ इस्टेडी के दम पर ही उन्होंने परिक्षाओं को पास किया उनकी पहली न्यूपती DSP के रूप में हुई थी रात दिन नौकरी करते हुए अपने सिक्षा दिक्षा बढ़ाते हुए सिमाला ने सिविल सर्विसेस की तैयारी की और वर्स 2011 में उनका नाम IPS की लिए चयन भी हो गया सिमाला की सिक्षा भपाल के सेंट जोसिफ स्कूल के इदगाह हिल्स में हुई उसके बाद स्टुडेंट्स पॉर एक्सिलेंस दोनों ने बीकॉम और वियों में PG किया उनको बरकत उल्ला युनिवर्सिटी में सोसोलोजी के PG के दौरान वोल्ड पुचा नहीं था कि वह सिविल सर्विसेस में जाएंगी सिमाला के नुसार स्कूल और कॉलेज के दौरान उन्होंने नाटकों में काम किया था वह थीटर करती थी अभिनाय का सिर्फ शौक नहीं था बलकि बहतरीन अदाकारा भी वो थी अभिनाय की समझ उनमें पहले सी थ उन्हें लगा कि लोगों को अवैर करने के लिए फिल्मों में भी काम किया जा सकता है इसके कारण उन्होंने फिल्मों में भी अपना हाथ हजमाया सिमाला बॉलीबूट की कई फिल्मों में काम कर चुकी है वह डिरेक्टर जैकब इमाम की फिल्म नकास में टीवी पत्रकार की भूमी का निभा चुकी है फिल्म में सिमाला हिंदू मंदिरों में नकासी करने वाले एक सक्स का इंटर्व्यू लेती हैं इस रोल में वो इतना डूबी कि टीवी चैनलों में को अब्जर्व करने लगी इन दोर में CST विजयनगर और SP East के पत पर भी वो काम कर चुकी है बॉलीवूट फिल्म अलीव में मुख के किरदार में नजर आ चुकी है इस तरह उन्होंने अपनी एक्टिंग स्किल का काफी मुझारा किया और बॉलीवूट में भी अपना नाम बनाया है उनकी फिल्मों तक कहुचने की भी कहानी काफी दिल्चस्प है डारेक्टर जैगा भी माम अमनी फिल्म अलीव की कास्टिंग कर रहे थे इसी दोरान दिल्ली के कारेक्रम में उनकी मुलाकात इस IPS अफसर में होती है और वो उनको उफर करते हैं कि आप क्या हमारी फिल्मों में काम करेंगी डारेक्टर की इस बात को वो इनकार नहीं कर पाई क्योंकि बच्पन से उन्हें भी फिल्मों में काम करने का शौक था वो थेटर में काम करती थी और काफी एक्टिंग कर चुकी थी बता दे कि मध्ध प्रदेश कैडर की IPS अफसर सिमाला 2011 बैज की IPS अधिकारी है अच्छी पुलिसिंग को लेकर सिमाला मध्ध प्रदेश में सुर्ख्यों में बनी रहती है प्रदेश के कई जिलों में वाइस्पी के रूप में काम कर चुकी है लॉक्डोन के दौरान भ्यून की एक कविता काफी सुर्ख्यों में रही लोगों ने उसे काफी पसंद किया तो ये थी कहानी सिमाला की जिन्होंने IPS बनकर अपना नाम रोसन किया अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को तबाएं ताकि आने वाले वीडियो उसका नोटिफिकेशन मिलते रहे हैं अगर आप हमारा वीडियो हमारे फेस्बूक या ट्विटर पेज पर देख रहे हैं तो उसे फॉलो और लाइक कर दे शुक्रिया